जियान एंड जैको अब तुम सब को साथ में गाना है ठीक है चलो शुरू करो मुझे किस ने मारा हेई डोरेमोन चुप हो जाओ अब ज्यादा शुर मचाया तो अच्छा नहीं होगा समझ गए ना जियान तो सब के साथ ऐसा ही करता है वो कभी नहीं सुद्रेगा तुम में से किसी को चोड तो नहीं लगी ना चलो ठीक है आज के लिए इतना ही काफी है आज जियान का मूड इतना खराब क्यूं था यह लोग जल्दी करो पॉल देरी तरफ बैको लोग अरे वाग यह सब तो यहां खेल रही है हे नोबिता सेलो जरा यह मैं भी यहां खेल सकता हूँ हाँ डोरे मॉन चलो अब हम दो टीम्स बनाकर आपस में मैच खेलते हैं नोबिता हाँ ठीक है सुनियो रुक जा तुम लोग बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे हो क्या तुम्हें पता नहीं दूसरे लोग डिस्टर्ब हो रहे है शोर मचाने की बजाये तुम्हें घर जाकर अपना होमवक करना चाहिए समझते ही नहीं है इससे क्या हुआ? जीान ने कहा हमें अपना होमवक करना चाहिए मुझे तो लगता है इसकी तबियत खराब है है ना नोबिता यह ऐसा बेहेव क्यों कर रहा है इतने शोर में कोई काम कैसे कर सकता है सुनो जैको देखा शोर बंद हो गया क्या तुम्हें कोई नया आईडिया आया नहीं भैया क्या भैया मुझे कोई नया आईडिया नहीं आ रहा मुझमें टालेंट नहीं है मैं हार मानती हूँ तुम्हारा मतलब क्या है, देखो तुम्हें एक जीनियस हो, ये सच है जैको, और एक दिन तुम इस देश की सबसे बड़ी कार्टूनिस बनोगी नहीं, डेडलाइन नस्दीक है, और मैंने एक भी पेज़ ड्रॉ नहीं किया है, ये अच्छी बात नहीं है, अब मैं क्या करूँगी बहिया तुम चिंता मत करो, अब मैं तुम्हारी मदद करूँगा, ठीक है, तुम बिल्कुल भी मत घबराना जैको ये क्या करेंगे मैं जाकर मोटियों से मिलता हूँ, जो कॉमिक क्लब का एडिटर है, और मैं उससे जाकर कहूँगा, डेडलाइन एक्स्टेंड कर दो नहीं तो, ठीक नहीं होगा रुख जाएए भाईया, देखे भाईया, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं लेकिन जैको हम सबने मिलकर डेडलाइन डेसाइड की थी, अब मैं शिकायत नहीं कर सकती अच्छा, ठीक है क्या मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता जैको बस मुझ से बात मत कीजिया, आप डिस्टरब कर रहे हैं समझ गया क्या बात है? क्या हुआ? अगर हम शोर मचाएंगे तो जीयान हमें डाटेगा घबराओ माझ, जीयान हमें तभी डांटेगा जब वो यहाँ पर होगा सुनो जीयान, अब हम शोर नहीं मचाएंगे हाँ, हमसे गलती हो गई, हमें माद कर दो जीयान मुझे तुम्हारी मदद चाहिए तो जैको कॉमिक क्लब बुक में कॉंट्रिब्यूट कर रही है यह कौन सा क्लब है कॉमिक बुक्स के फैन्स मिलकर अपनी खुद की एक बुक क्रियेट कर रही है नो बिता क्यू है ना हाँ सबको इंतजार है कि इस बार जैको क्या करेगी उसकी कॉमिक्स काफी इंट्रेस्टिंग होती है क्यू है ना लेकिन पता नहीं जैको को क्या हो गया है उसने अभी तक कुछ भी ट्रॉ नहीं किया कुछ भी नहीं अब क्या होगा उसके पास एक बहुत अच्छी स्टोरी का एडिया है ये एंशिंट एजिप्ट की एक ट्राजिक लव स्टोरी है नोबिता सच में? ये तो बहुत अच्छा एडिया है Jiyan में केरेक्टर एक किंग है जिसका आखरी नाम रामेन या आमेन है क्या एजिप्ट का किंग रामेन? लेकिन रामेन तो चाइना से धाना मैं समझ गया जरूर ये किंग तूतन खामेन होगा जियान हाँ ये वही है किंग तूतन खामेन क्यारेक्टर्स ड्रॉ करने के लिए उसे कुछ इंफोर्मेशन चाहिए वो कैसे रहते थे, क्या पहनते थे तो हम क्या कर सकते हैं? क्या तुम अपनी टाइम मशीन की मदद से एंचिन इजिप्ट जा सकते हो और उसके लिए कुछ फोटोस खीच कर ला सकते हो? कुछ फोटोस खीच लाएं? क्या तुम्हें लगता है ये इतना असान है तुम मुझे मना कर रहे हो रोग जाओ ये काम बहुत मुश्किल है जियान हाँ सही कहाँ मैं जानता हूँ तुम अपनी बेहन से प्यार करते हो लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि तुम दूसरों को खेलने ना दो और उन पर पत्थर भेको तुम बहुत सेलफिश हो गए हो समझ गया दर असल मैं जैको को ऐसी हलत में नहीं देख सकता मैं तुम से रिक्वेश्ट करता हूँ लीज मेरी मदद करो हमें उसकी मदद करनी चाहिए डोरे मौन हाँ सही कहा काम हो गया जियान हां थैंक यू थैंक यू जैको जैको मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ देखो मेरे हाथ में इंक्षि डिजप की कितनी सारी फोटोज है अरे जैको बात क्या है क्या तुम्हें खुशी नहीं हुई देखो इस तरह शोर मत मचाईए मैं एक नए आइडिया पर काम कर रही हूँ भाया आप मुझे डिस्टरब मत कीजिए एक नए आइडिया और वो क्या है मैं एजिप्शन स्टोरी पर नहीं सोच पाई तो मैं अब मिडल एजिस के यॉर्प के बारे में सोच रही हूँ क्या कहा मिडल एजिस तो क्या आप तुम्हें इनकी जरूरत नहीं है मुझे कोई आइडिया नहीं आ रहा है मुझे स्टोरी चाहिए किंग आर्थर और राउंड टेबल की नाइट्स की जैसी किंग अर्थ और दे राउंड नाइट्स मैं समझ गया दोरे मॉन नोबिता ये लो मिडल एजिस के यॉरप की फोटोस बहुत अच्छे नोबिता और हाँ इन्हे नाइट्स आप दे राउंड टेबल कहते हैं जियान समझ गया थांक यू राउंड टेबल राउंड टेबल राउंड टेबल जैको मुझे राउंड नाइट्स की फोटोस मिल गई है अरे वो यहां तो नहीं है आखिर जैको चली कहां गई जैको तुम कहां हो तुम यहां पर क्या कर रही हो भाईया अब मैंने एक नया आइडिया सोच लिया है तुमने नाइट्स ऑफ राउंड अनियन का आइडिया छोड दिया तो अब तुम्हें यह फोटोस नहीं चाहिए तो अब तुम्हें कहां की फोटोस चाहिए अमेरिका या चाहना आप जाहिए यहां से मैं चाहती हूँ कि आप मुझे अकेला छोड़ दे मेरे लिए कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस जाये यहां से, मुझे एक ऐसी जगह चाहिए, जहां मैं आराम से बैठ कर ड्रॉ कर सकूँ मैं क्या करूँ लिकिन ये सब मैं तुम्हारे लिए ही कर रहा था, समझा, अब मैं ऐसा नहीं करूँगा मैं ये अच्छी तरह समझ सकता हूँ, जैको कैसा फिल कर रही होगी क्या, तुम कुछ नहीं कर सकते अगर मैं ये सोच भी लूँ कि मैं उसे अकेला छोड़ दूँगा तो भी मैं बार-बार उसके रूम में जागता रहूँगा, डोरे मॉन क्या तुम दोनों किसी ऐसी जगे को जानते हो, जहां मैं जैको को परिशान ना कर सकूँ, बोलो मैं समझ गया, ये ठीक रहेगा इस बटन को प्रेस करते ही, ये एक आदमी के रहने लायक रूम बन जाएगा इसमें बैटकर जैको अपना काम कर सकती है रुको, क्या तुम दोनों जाकर जैको को ये बात समझा सकते हो पर क्यूँ, अगर मैं गया तो वो कहेगी मैं उसे परिशान कर रहा हूँ प्लीज मान जाओ, ठीक है चले डोरे मॉन, हम अभी जाते हैं ये हम पर छोड़ दो, तुम कितने अच्छे हो देखो, इसका धक्कन तब तक नहीं खुलेगा जब तक तुम्हारा काम पूरा नहीं हो जाता, जैको सच में? इसके अंदर टाइम अलग स्पीड पर चलता है इसमें बिताया गया, एक पूरा दिन बाहर के सिर्फ ए घंटे की बराबर होता है तो अगर मैं अंदर तीन दन बिताऊंगी तो बाहर सिर्फ तीन घंटे ही बीतेंगे हाँ, सही कहा ये तो कमाल का रूम है ये फोर्च डाइमेंशनल रूम है अपनी जरूरत की सारी चीज़े तुम्हें यहां मिल जाएंगी, जैको अगर तुम्हें भूख लगे तो रेफ्रिजरेटर से कुछ निकाल लेना समझ गया ठीक है, all the best थांक यू क्या हुआ वो खुश है, अब तुम्हें उसे दिस्टर्ब नहीं करना है समझ गया कोई आवाज नहीं आ रही क्या वो ठीक है जैको, best of luck जब तक काम पूरा नहीं होगा, मैं यहीं रहूँगा चल कर देखता हूँ कि जैको ने क्या ड्रॉ किया होगा जैको, जैको हे जैको, मोटियो तुमसे मिलने आया है, क्या मैं उसे वापस भेज़ दूँ? अरे यह तो खुला हुआ है इसने काम पूरा कर लिया लगता है, आज यह बहुत ठक गई है तुम आराम से रेस्ट करो जैको, मैं यह जाकर मोटियो को दे दूँगा क्या, उसने पूरा कर लिया? जरा मुझे दिखाओ, जियान अगर फिर से इसने कुछ ऐसा वैसा कहा, तो आज यह मुझसे नहीं बचेगा बिग ब्रोदर, यह तो एक बड़ा कॉमन सा टॉपिक है एक ऐसा लड़का जिसे दूसरे लोग पसंद नहीं करते और जो अपनी छोटी बेहन की मुसीबतें बढ़ाता रहता है मुझे इस बेहन के लिए बहुत दुख है ऐसे भाई से तो कोई भी दूर रहना पसंद करेगा जैको ने काम कर लिया होगा? पता नहीं, देखो, यहाँ तो मोटियो भी है तुमने सही कहा? उसने काम पूरा कर लिया? हे जियान नोबल दाट डोरे मा अरे तुम रो क्यों रहे हो? यह कमाल की स्टोरी है, जैको ने कमाल कर दिया क्या सच में? इस कहानी में एक लड़का है जो अपनी बेहन से बहुत प्यार करता है लेकिन उसे हमेशा मुश्किल में डाल देता है वो अपनी बेहन के लिए हमेशा मुश्किले खड़ी करता है वो कहती है कि वो अपने भाई से बहुत प्यार करती है एक प्यारी छोटी बेहन और किसी भी काम ना आने वाला भाई आप इतना शोर क्यों मचा रहे हैं जैको मैं ठब गई हूँ मुझे थोड़ी देर सोने दीजिये प्लीज सॉरी मुझे माप कर दो अब मैं अभी तुम्हें परिशाद नहीं करूँगा जैको मॉन्टेज बकेट मैं घर आ गया घर में कोई नहीं था तो मैंने सोचा कि थोड़ी देर यहीं रुक कर वेट कर लूँ मुझे लगता है मॉम जरूर शॉपिंग करने गई होंगी यह बहुत बुरा हुआ कि वह यहां नहीं है अब मैं क्या करूँ मुझे तुमारे पेरेंट्स से बहुत जरूरी काम था और उसने कहा था वो आप दोनों को बहुत अच्छी तरह से जानता है वो कौन हो सकता है मुझे कोई आइडिया नहीं है उसका नाम क्या था पता नहीं मॉम तुम्हें कम से कम नाम तो पूछना चाहिए था नोबिता लेकिन वो देखने में कैसा लगता था ये तो तुम बता ही सकते हो हां सोचने दो वो देखने में कैसा लगता था उसकी आखे हां कैसी थी हां वो उसकी नाख कैसी थी हां नाख उसकी नाख थी नोबिता कई तरह की नाख होती है छोटी बड़ी लंबी मोटी जितना ज्यादा आप पूछेंगी उतना ही मैं कंफ्यूज हो जाओंगा पता नहीं उस आदमी को हमसे क्या जरूरी काम था उसने मुझे कुछ नहीं बताया डैड अरे तुम उठ गए नो बिता तुमने कुछ डॉर किया दिखाओ मुझे नहीं तुम हसोगे मैं नहीं हसूँगा मुझे दिखाओ तो सच में यह लो तुम हस रहे हो डोरेमान मुझसे उसका स्कैस नहीं बन रहा है डोरेमान मैं बहुत देर से उसका चहरा याद करने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिर याद नहीं आ रहा हम इससे उस आदमी का चहरा रीक्रियेट करेंगे हाँ क्या सच में ऐसा हो सकता है इसमें चहरे के अलग-अलग हिस्से दिखेंगी नोबिता उनकी मदद से तुम उसका चहरा बना सकते हो समझ गया शुरुआत आखों से करते हैं उसकी आखें ऐसी नहीं थी मैं तुम्हें और आखें दिखाता हूँ नोबिता हाँ उसकी आखें ऐसी ही थी अब तुम्हें उसके जैसी नाख पहचाननी है नोबिता ओके यह उसकी नाख जैसी है अब उसका मू ढूनते है हाँ उसका मू ऐसा ही है अब आई प्रोज रुको डोरेमॉन ये वाली है अब तुम्हें उसका हैस्टाइल और पेस की शेप पहचाननी है ठीक है डोरेमॉन अगर शेप गलत हुई तो चहरा बिलकुल अलग दिखेगा इसलिए बहुत ध्यान से देखना नोबिता डोरेमॉन उसका हैस्टाइल यही है ठीक है अब हम इन सारी चीजों को जोड़ कर इनकी मदद से एक चहरा बनाएंगे तुम्हें इस बकेट को अपने सिर में पहन लो नोबिता क्या लेकिन क्यों डोरेमॉन शांत हो जाओ जैसा मैं कहता हूँ वैसा ही करो लेकिन ये क्या है डोरेमॉन तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है ये चहरा बना रहा है लगता है काम हो गया ठीक है नोबिता अब तुम बकेट हटा सकते हो जड़ा देखो हाँ डोरेमॉन उसका चहरा बिलकुल ऐसा ही था चलो अब मॉम और डाट को भी दिखाते हैं मैं तो इसे नहीं जानता मैंने भी इसे पहले कभी नहीं देखा ये तो अजीब बात है क्या तुम्हें पूरा यकीन है वो ऐसा ही दिखता था वो ऐसा ही दिखता था मुझे पूरा यकीन है लेकिन मैं तो इसे आज से पहले कभी भी नहीं मिला हूँ लेकिन उसने तो मुझसे कहा था वो आपको अच्छी तरह जानता है डैड ऐसा भी तो हो सकता है कि जब मैं छोटी थी तो ये मेरे साथ स्कूल में पढ़ता हो हो सकता है लेकिन मेरी समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा है क्या करू अब क्या करें डूरेमान अगर तुम बाहर गूमने जाओगे तो हो सकता है इस चेहरे को कोई पहचान ले नोबिता वाओ ये आइडिया तो अच्छा है नोबिता हाँ मैंने आज पहली बार तुमें किसी काम को इतनी मेहनत से करते हुए देखा है गुड लग कोई तो इस चेहरे को पहचानेगा ही हाँ अरे जियान और सुन्यो हाई अरे आप हमें जानते हैं इन्ही थोड़ा परेशान करता हूँ क्या तुम दोनों किसी नोबिता को जानते हो हाँ हम जानते हैं लेकिन ये बताईए आप उसे कैसे जानते हैं मैं उसका अंकल हूँ क्या तुम वही हो जो उसे परिशान करते रहते हो नहीं हम उसे परिशान नहीं करते क्यूं है ना सुनियो हम तो हमेशा उसके हेल्प करते हैं हाँ हाँ वो हमारा अच्छा दोस्त है जूट मत बोलो अगली बार तुमने उसे परिशान किया तो मैं तुम मुझे पहचानती है नहीं मैं नहीं पहचानती आपको पहले कभी नहीं देखा मुझे नहीं पता तुम जाकर पुलीस से पूछो यह काफी जाना पहचाना है हां क्या सच में हां इसे मैंने थोड़ी देर पहले ही तो देखा था लेकिन कहां देखा था मैंने शायद इसे पु पुलिस्टेशन के सामने हैंक्स अंकल अरे रुको बना अजी बात रिथा वो यह तो वही आदमी है विकी दर रॉबर अरे नहीं यह तो तेईस बार अरेस्ट हो चुका है भाता हूं नहीं तो पुलिस मुझे पकड़ लेगी डोरेमान बचाओ मुझे यह कहां जा रहा है अरे तुम्हें इस तरह से सड़क पर नहीं गुमना चाहिए विकी तुम्हारे नाम से तो अरेस्ट वारण की निकल चुका है जल्दी चलो मुझे जोड़ दो अरे पता नहीं यह नोबिता भी कहां चला गया है अरे नहीं मुझे नोबिता का चेहरा पेले जैसा करना होगा वरना प्रॉब्यम हो जाएगी अरे तुम यहां पर छिपकर क्यों बैठे हुए हो बहार निकलो मुझे जल्दी से तुम्हारा चेहरा पदलना होगा वरना तुम मुसीबत में भज जाओगे क्या तुम इससे मेरा चेहरा बदल दोगे मैंने अभी तो तुम्हारा चेहरा बदला था तुम्ही याद नहीं है नोबिता यह तो बहुत अच्छी चीज़ है तुम आक्टर क्यों नहीं आ जाते विगी प्लीज तुम्हें अंदर आना ही होगा मुझे अपने खर जाना है प्लीज बिगि चल्दी उंदर चलो चल्दी यह सब क्या हो रहा है अच्छा ह्वा तुमाध़ बिगी अंदर जाने समाना कर रहा है औरे अरे यह क्या दो-दो पीगी के नैं समझ गया तो तुमने इस gadget की मदद से अपनी चीहरे को बदला है ज़्यों है सिरू busy से हम me बताओ इसका विए लिज्य और मत मारना मैं तुम्हें बताता हूं इस फिले उसकते हैं older sakhiravans uh भीगी थेक है ना अब जल्दी से-से ओन करो थेक है वीगी मैं इस मशीन को ओन करता हूं क्या अभी तक नहीं हुआ जल्दी मत करो अपने चीहरे को हैंसम बनाने में मुझे थोड़ा वक्त लगेगा कि दूरेमॉन तुम कहा हो जल्दी आओ हाँ मुझे लगता है हो गया है मैं हैंसम लग रहा हूं इसलिए हैरान हो गए इसमें अपना चेहरा देखो यह सब क्या हो गया तुमने मेरे चेहरे को क्या कर दिया यह मेरी गलती नहीं है यह सब तुमारी ही गलती है मैं आ गया नोबिता डॉरेमॉन अब मैं तुम्हें बचा लूँगा मुझे लगता है उसने गलत पटन प्रेस कर दिये नोबिता है है नोबिता चलो खेलने चलते हैं क्या तुम्हारे अंकल वापस चले गए हैं वो चले गए है तुम अपने अंकल को बताओगे ना कि हम बहुत अच्छे दोस्त हैं है ना नोबिता हाँ नोबिता अब हम तुम्हें कभी परिशान नहीं करेंगे मुझे लगता है इनको सचाए नहीं बतानी चाहिए चलो अब खेलने चलते हैं हाँ हाँ चलो हम सौकर खेलते हैं गुड़ आइडिया